Hello everybody and welcome back to our YouTube channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग एक ऐसी स्ट्रैटेजी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि एक एवरग्रीन स्ट्रैटेजी है। मतलब आज से चार पाँच साल पहले भी ये स्ट्रैटेजी चलती थी, अभी भी चलती है और आगे भी चलती रहेगी, राइट। और इसके बारे में हम लोग पूरी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, मतलब कि लॉजिक देखेंगे कि किस लॉजिक पे हम लोग स्टॉक सिलेक्शन कर रहे हैं, कहाँ पे एंट्री ले रहे हैं, क्या हमारा एग्जिट प्लान रहेगा, मतलब टारगेट क्या रहेगा, स्टॉप लॉस क्या रहेगा, अपने अकाउंट में कितने कैपिटल होने पे इसको कितनी क्वांटिटी से चलाना चाहिए, और अगर हमारा वर्स्ट डे आता है, मतलब साल का ऐसा दिन आता है जिसमें हम 20 ट्रेड ले रहे हैं और 20 के 20 स्टॉप लॉसेस हिट हो रहे हैं, तो हमारा मैक्सिमम लॉस क्या हो सकता है उस दिन, ये नंबर भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। अब ये वीडियो आज बनाने के मेनली दो रीजंस है। पहला तो सेबी के कुछ ऐसी गाइडलाइंस आ रही है, कुछ ऐसे पेपर्स आ रहे हैं जिसमें वो लोग ये डिस्कस कर रहे हैं कि भी रिटेल का पार्टिसिपेशन ऑप्शन ट्रेडिंग सेगमेंट में बहुत ज़्यादा हो चुका है और इसमें रिटेल जो ट्रेडर का सेगमेंट है वो लॉसेज ही कर रहा है, तो they want to do something जिसकी वजह से रिटेल का पार्टिसिपेशन ऑप्शंस में कम हो जाए। तो उसके लिए वो लोग क्या करेंगे, लॉट साइजेस बढ़ा देंगे, नंबर ऑफ एक्सपायरीज जो एक वीक में है वो कम कर लेंगे, तो कहीं ना कहीं छोटे कैपिटल वाले ट्रेडर को कैश सेगमेंट पे स्विच करना ही पड़ेगा। और आज जो हम स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले वो प्योरली कैश सेगमेंट पे है, स्टॉक्स पे काम करती है। इसमें स्टॉक्स की जो स्ट्रैटेजीज होती है दोस्तों, उसमें एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो सब लोग फेस करते हैं कि भाई स्टॉक सिलेक्शन कैसे करें यार। 1500-1600 स्टॉक्स है जिसमें ट्रेड कर सकते हैं हम लोग अच्छी लिक्विडिटी वाले, वरना तो बहुत सारे स्टॉक्स हैं। तो सबसे पहला इश्यू जो आ जाता है कि भाई स्टॉक्स को सिलेक्ट कैसे किया जाए। सिलेक्ट करने के बाद हमको एंट्री पॉइंट डिसाइड करना होता है कि भाई ब्रेकआउट पे एंट्री ले, रिवर्सल पे ले, कौन सी कैंडल पे ले, क्या टाइम फ्रेम यूज़ करे। तो इस स्ट्रैटेजी में ये सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट सॉर्टेड है। इसका स्टॉक सिलेक्शन भी ऑटोमेटिक होता है, इसका एंट्रीज भी खुद से हो रही है, इसमें स्टॉप लॉस भी खुद ही डिसाइड हो रहा है, इसमें सारी चीज़ें क्वांटिटी कैलकुलेशन से लेके लॉसेस कंट्रोल करने पे, ट्रेलिंग एसएल से लेके सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट ऑटोमेटेड है। अब किस तरीके से काम करती है चलिए देख लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमने हमारा वेब ऐप लॉन्च किया था आज से कुछ चार पाँच महीने पहले। अगर आपने अभी तक इस पे साइन अप नहीं किया है, आप trade dot EzQuant dot in पे जाके इस पे साइन अप कर सकते हो। अब इसमें हम लोगों ने एक टूल लॉन्च किया है, that is called Chartink based algo trading tool. Chartink एक ऐसी वेबसाइट है जिसपे आप स्टॉक्स का कोई भी स्कैनर बना सकते हो, मतलब कि आपको कुछ फिल्टर करना है कि भाई मेरी ये ये कंडीशंस है, अब जो भी स्टॉक में ये कंडीशन मैच हो रही है मुझे वो स्टॉक्स को रियल टाइम में स्कैन करना है। तो Chartink is a platform that helps you do that. अब हमने क्या किया, चार्टिंग को हमारे AlgoTrading टूल के साथ लिंक कर दिया, जिसकी वजह से वो जो रियल टाइम में स्टॉक स्कैन हो रहा है उसके बेसिस पे आप अपने अकाउंट में algo trading fully automated trading कर पाओ।
अब इसमें एक और मज़ेदार बात मैंने ये ऐड कर दी कि भाई एक स्टार्टिंग स्ट्रैटेजी की मैंने एक लाइब्रेरी बना दी। मतलब कि आप अगर वेब ऐप पे लॉग इन करके अगर आप यहाँ पे Chartink लाइब्रेरी पे क्लिक करते हो तो आपको इस तरीके के एक पेज पे लाया जाएगा जहाँ पे मल्टीपल पंद्रह बीस स्ट्रैटेजीज है, जिसमें स्ट्रैटेजी का डिस्क्रिप्शन भी डाला हुआ है, लॉन्ग एंट्री के स्कैनर की लिंक है, शॉर्ट एंट्री के स्कैनर की लिंक है और एग्जिट के स्कैनर्स तक की लिंक ये पेज पे आपको हर स्ट्रैटेजी की मिल जाएगी। अब आज जो हम लोग स्ट्रैटेजी डिस्कस करने वाले हैं that is called the open high open low strategy. बहुत ही फेमस स्ट्रैटेजी है, अगर आप मार्केट्स में हो टाइम से, मतलब बहुत ही फेमस स्ट्रैटेजी है। अगर आप मार्केट्स को फॉलो करते हो, यूट्यूब वीडियोस वगैरह देखते हो, तो I am pretty sure आपको इस स्ट्रैटेजी के बारे में पता होगा, राइट। बट कितने लोगों ने इसको एग्जीक्यूट किया, कितने लोगों ने इसको सक्सेसफुली इसमें से प्रॉफिट बनाया, कितने लोग इसको डिसिप्लिन से फॉलो कर पाते हैं, ये नंबर मुझे नहीं पता। तो open high open low strategy के भी स्कैनर्स इसमें है। कंडीशन मैंने टाइटल के पास ही लिख दी है कि don't run after 9:35। Why? Because आप बहुत सारे सिग्नल्स, अच्छे सिग्नल्स, अच्छा मूवमेंट इसके बाद मिस कर दोगे। स्ट्रैटेजी का सिंपल सा फंडा है, आपको मार्केट शुरू होने से पहले इस कॉल को चला देना है। अगर आप किसी दिन लेट हो जाते हो तो 10 बजे, 10:30, 11 बजे स्ट्रैटेजी को चलाने का कोई पॉइंट नहीं बनता है, उसके बाद आपका रिस्क रिवॉर्ड खराब हो जाएगा। अब स्कैनर्स देख लेते हैं, उसके चार्टिंग पे सेटिंग्स कैसे करना है वो देख लेते हैं, और फिर इसका क्वांटिटी वगैरह का कैलकुलेशन स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग लॉन्ग वाला स्कैनर देखते हैं, मतलब कि जो स्टॉक्स हमको बाय करने हैं उसको कैसे फिल्टर आउट किया जाए, तो वो चीज़ हम लोग देख लेते हैं। ठीक है, कंडीशंस बहुत सिंपल सी है। पहली पाँच मिनट कैंडल का जो ओपन है और पहली पाँच मिनट का कैंडल का जो लो है वो सेम होना चाहिए, मतलब मार्केट खुलते ही ये स्टॉक में बाइंग आना चालू हो जाना चाहिए। तो first condition is five minute open equals five minute low. इसके बाद ये कंडीशन मैंने कैंसिल कर दी, इससे ओवर फिल्टर हो रहे थे सिग्नल्स, मतलब बहुत लेट एंट्रीज आ रही थी, तो ये कंडीशन हम लोग यूज नहीं करने वाले हैं। Next condition is daily close greater than 50 and daily close less than 1000। मतलब ऐसे स्टॉक्स हम लोग लेंगे जिनकी प्राइस पचास रुपए से अप हो और हज़ार रुपए से नीचे हो। बहुत ज़्यादा प्राइस वाला स्टॉक लोगे तो उसमें आप क्वांटिटी कम बहुत उठानी पड़ेगी, बहुत कम प्राइस वाला स्टॉक होगा तो उसमें लिक्विडिटी का इशू काफ़ी बार आ सकता है। तो एक नेक्स्ट कंडीशन जो मैंने डाली है दैट इज फाइव मिनट का high minus low should be less than point zero three times the high. मतलब कि हमारी जो फर्स्ट कैंडल बनती है that should be smaller than three percent of that stock price. इससे क्या होगा ना कि आपका जो स्टॉप लॉस होगा उसमें एक लिमिट आ जाएगी, भाई तीन परसेंट से बड़ा आपका स्टॉप लॉस आ नहीं सकता चाहे कुछ भी हो जाए, राइट। तो ये हमारा लॉन्ग एंट्री का स्कैनर हो गया। सिमिलर तरीके से आपके पास यहाँ पे शॉर्ट एंट्री का स्कैनर है कि भी फर्स्ट फाइव मिनट का ओपन और फर्स्ट फाइव मिनट का हाई सेम होना चाहिए, स्टॉक्स का प्राइस पचास और एक हज़ार के बीच में होना चाहिए और फर्स्ट कैंडल का लेंथ जो है वो तीन परसेंट से छोटा होना चाहिए।
अब इसमें आज काफ़ी सारे स्टॉक्स आए हैं, लॉन्ग में बस दो स्टॉक्स आए हैं। ये सारी चीज़ें अपन कौन से स्टॉक्स है ये सारी चीज़ें बाद में देखते हैं। अब इसको, ये जो स्कैनर बना हमारा, इसको हमारे Algo से लिंक कैसे किया जाए सो that आपके अकाउंट में फुल्ली ऑटोमेटेड ट्रेडिंग होती रहे। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आपको वेब ऐप पे जाना है। आपने अगर अभी तक वेब ऐप पे साइन अप नहीं किया, लिंक बाय डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में डाल रहा हूँ, आप वहाँ से जाके साइन अप कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आपको जाना है मार्केट प्लेस में और ChartingStocks वाला जो ये है टैब, उस पर करना है आपको क्रिएट पे क्लिक। ठीक है, यहाँ से आपके पास एक यूआरएल आ जाएगा। ये यूआरएल को सिंपली आपको कॉपी करना है। यहाँ पे बटन है, इसको क्लिक करोगे आपका कॉपी हो जाएगा। यहाँ से मॉडिफाई अलर्ट में जाओ और ये यूआरएल को यहाँ वेबहुक यूआरएल में पेस्ट कर दो। ये हो गया हमारा यूआरएल पेस्ट। अब हमको देना है स्कैनर को एक नाम, तो यहाँ से long entry long alert name को यहाँ से कॉपी कर लो और इधर सिंपली पेस्ट कर दो। मतलब कि इसमें से जो भी अलर्ट आएगा उसको ये as a long alert treat करेगा। ठीक है, check for alert every five minutes ही रखना है, जीरो एंड कंटिन्यू रखना है। यहाँ से आप मेल भी कर सकते हो, लेकिन इससे आपका इनबॉक्स बढ़ जाता है। एंड यहाँ पे आपको यूनिक नोटिफिकेशंस पे सिलेक्ट करना है। सिंपली सेव अलर्ट कर दो और आपका अलर्ट यहाँ पे क्रिएट हो गया लॉन्ग का। सिमिलरली हम लोग शॉर्ट वाला अलर्ट भी यहाँ से क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ से आप बोथ पे क्लिक करो, ये यूआरएल हमने कॉपी किया, शॉर्ट पे मॉडिफाई अलर्ट किया, ये यूआरएल को यहाँ पेस्ट किया। इसके बाद शॉर्ट अलर्ट का नाम कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया और अलर्ट को सेव कर दिया। सिंपली इतना करने से आपके जो दो ChartingScanners है, लॉन्ग एंट्री वाला और शॉर्ट एंट्री वाला, वो हमारी वेब ऐप से लिंक हो चुका है। अब यहाँ से जो भी अलर्ट आएगी वो ये Algo पढ़ पाएगा। ठीक है, अब आगे वाले सेटिंग्स हम लोग देख लेते हैं एक बार। पोजीशन साइजिंग की जो बात है दोस्तों, हम लोग यहाँ पे पोजीशन साइजिंग में मनी मैनेजमेंट यानी कैपिटल मैनेजमेंट यूज करने वाले हैं। अब काफ़ी बार बात ये आती है कि भी हम लोग कितनी क्वांटिटी से ट्रेड ले, हमें समझ नहीं आ रहा, हमारे अकाउंट में इतना पैसा है लेकिन कितनी क्वांटिटी से ट्रेड ले। तो मैं आपको बता दूं कि भी दोनों स्कैनर्स में मिला के दिन के 10 से ज़्यादा अलर्ट्स नहीं आने वाले हैं, रिगार्डलेस ऑफ व्हाट हैपन्स। अगर आता है तो हमको उससे ज़्यादा ट्रेड करना भी नहीं है। दिन के 20 से ज़्यादा ट्रेड ओवर ट्रेडिंग हो जाती है, उससे ज़्यादा ट्रेड करने का कोई पॉइंट नहीं बनता है, राइट। तो क्वांटिटी कैलकुलेशन कैसे कर रहे हैं इसका मैं आपको एक बार एक्सेल शीट पे पूरा कैलकुलेशन समझा देता हूँ। ठीक है, मान लो कि आपके पास है एक लाख रुपए, ठीक है, ये दस हज़ार मैं इसको एक लाख कर देता हूँ, राइट। हमने क्या डिसाइड किया कि हम लोग बीस स्टॉक्स में ट्रेड करेंगे, मतलब नंबर ऑफ स्क्रिप्ट्स हो गए हमारी बीस। दिस इज मैक्सिमम दोस्तों, हो सकता है दस भी आए, हो सकता है आठ भी आए, हो सकता है पंद्रह भी आए, बट मान लेते हैं कि सारे के सारे ट्रेड्स आ जाते हैं तो बीस में हम लोग ट्रेड करेंगे।
दैट मीन्स आपके पास कितना कैपिटल बच गया एक स्टॉक के लिए, एक लाख डिवाइडेड बाई बीस, दैट इज पाँच हज़ार रुपये, राइट। अब इंट्राडे कैश में जब आप लोग ट्रेड करते हो तो आपको एक लेवरेज मिलता है जो चार गुना पाँच गुना होता है। हम लोग सिर्फ टू टाइम्स लेवरेज कंसिडर करेंगे, हमको पूरा लेवरेज यूज करना नहीं है, बट टू टाइम्स लेवरेज मिल रहा है तो उसको यूज कर लेते हैं, ठीक है। दैट मीन्स आपके पास मार्जिन कितना हो गया पर stock, five thousand into two, that is ten thousand rupees. मतलब आप पर stock ten thousand rupees allot कर सकते हो इसमें। चलिए आगे की कैलकुलेशन बाद में देखते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे डाल दो टेन थाउजेंड रुपीज, ठीक है। और मैक्स ट्रेड्स जो आपको पर स्क्रिप्ट लेना है, आप या तो दो ट्रेड ले सकते हो या तो फिर आप एक ट्रेड पे भी इसको स्टॉप करवा सकते हो। दैट डिपेंड ऑन, शुरुआत में दो ट्रेड रखो, उसके बाद आपको कम ट्रेड करना है, आप कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद हमारी एंट्री टाइप में हमको सिलेक्ट करना है रेंज ब्रेकआउट। हम लोग इस स्ट्रैटेजी को फाइव मिनट पे फॉलो करने वाले हैं, तो टाइम फ्रेम हमारा हो गया फाइव मिनट जो बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड आता है। मिनिमम कैंडल साइज जीरो रखेंगे, मैक्सिमम कैंडल साइज हम लोग इसको यहाँ पे थ्री परसेंट पे लिमिट कर देंगे। मतलब तीन परसेंट से बड़ी अगर कैंडल बनती है हमको उसमें ट्रेड ही नहीं करना है। Entry buffer zero, high break होते ही तुरंत long entry, short break low break होते ही तुरंत हमारी शॉर्ट एंट्री हो जाएगी, ठीक है। एग्जिट पैरामीटर्स में हम लोग स्टॉप लॉस जो है वो कैंडल हाई लो पे कर देंगे। मतलब लॉन्ग ट्रेड अगर हम लोग कैंडल का हाई ब्रेक होने पे ले रहे हैं तो उसका एसएल कैंडल के लो पे रहेगा, और शॉर्ट ट्रेड अगर हम लोग लो ब्रेक होने पे ले रहे हैं तो उसका एसएल कैंडल के हाई पे रहेगा। टारगेट मल्टीप्लायर हम लोग बड़ा टारगेट रखने की सोच रहे हैं तो इसमें फोर टाइम्स दी स्टॉप लॉस कर देंगे कि बड़ी रैली आती है हमारी तो वन इस टू फोर के रिस्क रिवॉर्ड पे हम लोग अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। ट्रेलिंग एसएल अभी के लिए डिसेबल ही रखना है एट दिस पॉइंट, ना एसएल ट्रेल करने की ज़रूरत है ना हमको क्वांटिटी इंक्रीज करने की ज़रूरत है। एक और फीचर जो हम लोग यूज़ कर सकते हैं that is move SL to cost, मतलब कि वन परसेंट, यहाँ पे परसेंटेज और पॉइंट्स दोनों में हम परसेंटेज यूज़ करेंगे। हम लोग अगर यहाँ पे वन परसेंट डाल देते हैं तो ये क्या करेगा, स्टॉक में जैसे ही वन परसेंट मूवमेंट आपके फेवर में आता है ये आपके स्टॉप लॉस को एंट्री प्राइस पे ले आएगा, मतलब उसके बाद आपका ये स्टॉक में लॉस नहीं हो सकता है, राइट। तो अगर आप नंबर ऑफ एंट्रीज यहाँ पे बढ़ा रहे हो, मतलब कि आपको दिन की दो के बदले चार एंट्रीज लेनी है, तब जाके आप ये फीचर यूज करो, अदरवाइज इसको भी डिसेबल ही रख सकते हैं। हमारा स्टार्ट टाइम जो हो जाता है that is nine fifteen, end time जो होता है दैट इज फिफ्टीन जीरो फाइव, मतलब पंद्रह बज के पाँच मिनट में, तीन बज के पाँच मिनट में हम लोग सारे स्टॉप लॉसेस अपने जो भी ओपन ट्रेड्स है उनको स्क्वायर ऑफ कर देंगे।
इसके बाद no new trade after twelve zero zero, इसको मैं ट्वेल्व ज़ीरो ज़ीरो ही रहने दे रहा हूँ। हो सकता है काफ़ी बार क्या होता है, पहली कैंडल बनती है बड़ी, उसके बाद मार्केट साइडवेज होता है और बाद में ब्रेकआउट देता है, तो हमको 12 बजे के बाद नई एंट्रीज नहीं लेनी है, राइट। मैक्स ट्रेड्स जो है इसको हम लोग यहाँ पे लिमिट कर देते हैं 25 ट्रेड्स पर, ठीक है। Stop after N target, stop after NSL हमको नहीं होना है स्टॉप, तो इसको भी हम लोग 25-25 पे limit. Stop after N stop loss इसको आप 20 रख सकते हो कि भाई मैक्सिमम मेरा लॉस जो है उसका नंबर मेरा ना हिले, इस वजह से इसको मैं 20 पे सेट कर रहा हूँ एट दिस पॉइंट. सिंपली इसके बाद आपको सेव एंड डिप्लॉय पे क्लिक करना है। इसका नाम आप दे दो open high open low strategy, ठीक है। पेपर ट्रेडिंग करना है पेपर ट्रेडिंग कर सकते हो, लाइव एग्जीक्यूशन करना है आप लाइव एग्जीक्यूशन कर सकते हो। और इसके बाद सिंपली आप सेव पे क्लिक करोगे तो ये स्ट्रैटेजी आपकी डिप्लॉय हो जाएगी। नाउ दिस इज समथिंग जो आपको पहली बार करना है, ये सेटअप सिर्फ और सिर्फ एक ही बार करना है, ठीक है। इसके बाद आपको अगले दिन स्ट्रैटेजी चलाने के लिए सिंपली वेब ऐप पे लॉगिन करके माई स्ट्रैटेजीज में आके सुबह सिर्फ और सिर्फ डिप्लॉय बटन पे क्लिक करना है। मतलब आपको आपके ब्रोकर के अकाउंट में लॉगिन करना है और डिप्लॉय बटन पे क्लिक करना है, दैट्स इट. ये जो भी अपन ने मेहनत करी, जो 2-5 मिनट की कुछ ज़्यादा मेहनत है नहीं, पर फिर भी एक ही बार करना है ये काम, रोज़ रोज़ स्ट्रैटेजी आपको क्रिएट नहीं करनी है। इसके बाद आपको सिंपली सुबह उठ के आपके ब्रोकर अकाउंट में लॉगिन करना है और मार्केट खुलने से पहले डिप्लॉय बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो भी ट्रेड्स आएंगे, जो होगा सब कुछ Algo संभाल लेगा, एंट्रीज भी लेगा, स्टॉप लॉसेस भी काटेगा, टारगेट पे प्रॉफिट भी बुक करेगा और जो ट्रेड्स बच जाएंगे उनको 305 पे अपने आप स्क्वायर ऑफ भी कर देगा, ठीक है। अब ये तो हो गया स्ट्रैटेजी का लॉजिक और एग्जीक्यूशन और सब कुछ जो फुल्ली ऑटोमेटेड तरीके से होता है। बट एक नंबर जो बहुत इंपॉर्टेंट होता है हर ट्रेडर के लिए कि भाई अगर आज मेरी ज़िंदगी का सबसे ख़राब दिन है कि भाई मैं जो ट्रेड ले रहा हूँ सब में स्टॉप लॉसेज आ रहा है, तो मैं कितना कैपिटल अपना गंवा सकता हूँ, ये नंबर पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसकी कैलकुलेशन भी एक बार देख लेते हैं। तो हमने देखा कि भाई हमारा जो स्टॉप लॉस है वो मैक्सिमम 3% है, राइट। हमने 3% से ज़्यादा की कैंडल में हम लोग ट्रेड नहीं कर रहे, हाई पे एंट्री ले रहे हैं तो लो पे अपन स्टॉप लॉस काट दे रहे हैं, राइट। तो इस हिसाब से अगर आप दस हज़ार रुपये लगाते हो तो 3% के हिसाब से आपका Max Loss एक ट्रेड में कितना हो सकता है, तीन सौ रुपये। आप कितने स्टॉक्स में ट्रेड कर रहे हो, 20 स्टॉक्स में। अगर मान लेते हैं कि 20 के 20 स्टॉक्स का एसएल आ गया तो भी आपका दिन का छह हज़ार रुपये से ज़्यादा लॉस नहीं हो सकता। इसमें छोटे मोटे स्लिपेजेस आएंगे, थोड़ा सा ब्रोकरेज टैक्स लगेगा, छः हज़ार का आप छः पाँच सौ पकड़ लो, बट वर्स्ट के सिनेरियो में आप लाख रुपए के अकाउंट में छः हज़ार या छः पाँच सौ से ज़्यादा लॉस ये स्ट्रैटेजी में पॉसिबल ही नहीं है, राइट। तो अब आप एक बहुत अच्छे कॉन्फिडेंस से, बहुत सेफ एंड साउंड दिमाग से इस स्ट्रैटेजी को डिप्लॉय कर सकते हो कि भाई आपको लॉजिक पता है, आपको पता है कि Algo से एग्जीक्यूशन है, मतलब सुबह आपको उठ के सिर्फ एक बटन दबाना है और आपकी स्ट्रैटेजी चालू हो जाएगी। आपको आपका लॉस लिमिट पता है कि भी वर्स्ट के सिनेरियो में मेरा इससे ज़्यादा लॉस हो नहीं सकता है, और आपको पता है कि डे एंड पे पोजीशन काट के जो भी स्ट्रैटेजी का प्रॉफिट लॉस होगा वो आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो अब इससे ज़्यादा एक ट्रेडर के लिए सुकून क्या हो सकता है कि भी मेरा सारी चीज़ें ऑटोमेटेड है, मेरे को सारे नंबर्स पता है, लॉजिक पता है, एंड दैट इज़ इट दोस्तों। This is the reason why we do AlgoTrading कि भाई हम स्ट्रैटेजी के लॉजिक पे ज़्यादा फोकस कर पाए रेदर देन आप ये चीज़ मैन्युअली एग्जीक्यूट करने जाओगे तो 20 स्टॉक्स में आपको एंट्री लेना, उसके बाद उसके स्टॉप लॉसेस पे ध्यान रखना, उसका मूवमेंट देखना, that is not possible manually. This is the reason ये प्लेटफॉर्म बनाया है, आपके लिए चार्टिंग स्ट्रैटेजी की लाइब्रेरी बनाई है। इस तरीके की और स्ट्रैटेजीज भी मैं आपको बताऊंगा जिसमें सारी डिटेल होगी कि भी क्या क्वांटिटी से चलाना चाहिए, क्या Max Loss होता है, सारी चीज़ें, राइट। अगर आपको इस टाइप का कंटेंट पसंद आता है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। Live Trading इसका देखना है कमेंट में डाल दो कि Live Trading देखना है, मैं आपको दो चार दिन अपने अकाउंट में स्ट्रैटेजी चला के इसका Live Trading भी दिखा दूंगा। दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, टेक केयर और हैप्पी ट्रेडिंग।